श्रीमद भगवद गीता अध्याय एक। श्रीमद भगवद गीता भावार्थ सहित श्लोक एक अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक धृतराष्ट्र उवाच धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सव मामका पांडवाश्चैव किम कुर्वत संजय। भावार्थ धृतराष्ट्र बोले, हे संजय, धर्मभूमि कुरुक्षेत्र में एकत्रित युद्ध की इच्छा वाले मेरे और पांडु के पुत्रों ने क्या किया? श्लोक दो अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक संजय उवाच दृष्ट्वा तु पांडवानीकन व्यू दुर्योधनस्तदा आचार्यमुपसगम्य राजा वचनमब्रवीत। भावार्थ संजय बोले, उस समय राजा दुर्योधन ने व्यूहरचनायुक्त पांडवों की सेना को देखा और द्रोणाचार्य के पास जाकर यह वचन कहा। श्लोक तीन अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक पश्यैतां पांडुपुत्राणामाचार्य महती चमोम व्युधा द्रुपदपुत्रेण तव शिष्येन धीमता। भावार्थ है आचार्य, आपके बुद्धिमान शिष्य द्रुपद पुत्र धृष्टद्युम्न द्वारा व्यूहाकार खड़ी की हुई पांडुपुत्रों की इस बड़ी भारी सेना को देखिए। श्लोक चार छह अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक अत्र शूरा महेश्वासा भीमार्जुनस्मा युधि युयुधानो विराटश्च द्रुपदश्च महारथः धृष्टकेतुश्चेकितानः काशीराजश्च वीर्यवान् पुरुजित कुतिभोजश शैब्यश्च नरपुंगवः युधामयुश्च विक्रांत उत्तमौजाश्च वीर्यवान् सौभद्रु द्रौपदेयाश्व सर्व एव महारथाः। भावार्थ इस सेना में बड़े बड़े धनुषों वाले तथा युद्ध में भीम और अर्जुन के समान शूरवीर सात्यकी और विराट तथा महारथी राजा द्रुपद, धृष्टकेतु और चेकितान तथा बलवान काशीराज, पुरुजित, कुंतिभोज और मनुष्यों में श्रेष्ठ शैब्य, पराक्रमी युधामयु तथा बलवान उत्तमौजा सुभद्रापुत्र अभिमन्यु एवं द्रौपदी के पांचों पुत्र ये सभी महारथी हैं। श्लोक सात अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक अस्माक्तु विशिष्टा ये तान्निबोध द्विजोतम नायिका मम सैन्यस्य संज्ञात तानर्वीमी ते। भावार्थ है ब्राह्मण श्रेष्ठ, अपने पक्ष में भी जो प्रधान है उनको आप समझ लीजिए। आपकी जानकारी के लिए मेरी सेना के जो जो सेनापति हैं उनको बतलाता हूँ। श्लोक आठ अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक भवान भीष्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिञ्जय अश्वत्थामा विकर्णश्च सौमदत्तित्थै च। भावार्थ आप द्रोणाचार्य और पितामह भीष्म तथा कर्ण और संग्राम विजयी कृपाचार्य तथा वैसे ही अश्वत्थामा, विकर्ण और सोमदत्त का पुत्र भूरिश्रवा। श्लोक नौ अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक अन्ये च बहवः शूरा मदर्थे त्यक्तजीविताः नानाशस्त्रप्रेरणाः सवे युद्धविशारदाः। भावार्थ और भी मेरे लिए जीवन की आशा त्याग देने वाले बहुत से शूरवीर अनेक प्रकार के शस्त्रास्त्रों से सुसज्जित और सबके सब युद्ध में चतुर हैं। श्लोक दस अध्याय एक।
अर्जुन विषादयोग श्लोक अपर्याप्त तदस्माक बलं भीष्माभिरक्षितं पर्याप्त त्विदमेतेषां बलं भीमाभिरक्षितम। भावार्थ भीष्म पितामह द्वारा रक्षित हमारी वह सेना सब प्रकार से अजेय है और भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की यह सेना जीतने में सुगम है। श्लोक ग्यारह अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक अयनेषु च सर्वेषु यथाभागमवस्थिता भीष्मेवाभिरक्षतु भवतः सर्व एव हि। भावार्थ इसलिए सब मोर्चों पर अपनी अपनी जगह स्थित रहते हुए आप लोग सभी निःसंदेह भीष्म पितामह की ही सब ओर से रक्षा करें। श्लोक बारह अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक दोनों सेनाओं की शंख ध्वनि का कथन। तस्य संजनयन हर्षं कुरु वृद्धाः पितामहः सिंहनादं विन्द्योचय शंख दध्मो प्रतापवान। भावार्थ कौरवों में वृद्ध बड़े प्रतापी पितामह भीष्म ने उस दुर्योधन के हृदय में हर्ष उत्पन्न करते हुए उच्च स्वर से सिंह की दहाड़ के समान गर्जकर शंख बजाया। श्लोक तेरह अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक ततः शंखाश्च भैर्यश्च पण्वाङ्क गोमुखा सहस्वाभयहन्यन्त स शब्दस्तु मूलोभवत्। भावार्थ इसके पश्चात शंख और नगाड़े तथा ढोल, मृदंग और नरसिंघे आदि बाजे एक साथ ही बज उठे। उनका वह शब्द बड़ा भयंकर हुआ। श्लोक चौदह अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक ततः श्वेतर्हयैर्युक्ते महति स्यन्दने स्थित माधवः पाण्डवश्चैव दिव्यो शंखो प्रदधमतो। भावार्थ इसके अनंतर सफेद घोड़ों से युक्त उत्तम रथ में बैठे हुए श्री कृष्ण महाराज और अर्जुन ने भी अलौकिक शंख बजाए। श्लोक पंद्रह अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक पांचजन्यम हृषिकेशो देवदत्त धनंजय पौंड्र दधमो महाशंख भीमकर्मा वृकोदरः। भावार्थ श्री कृष्ण महाराज ने पांचजन्य नामक, अर्जुन ने देवदत्त नामक और भयानक कर्म वाले भीमसेन ने पौंड्र नामक महाशंख बजाया। श्लोक सोलह अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक अनंत विजयम राजा कुंती पुत्रो युधिष्ठिरः नकुलः सहदेवश्च सुघोषमणिपुष्पको। भावार्थ कुंती पुत्र राजा युधिष्ठिर ने अनंत विजय नामक और नकुल तथा सहदेव ने सुघोष और मणिपुष्पक नामक शंख बजाए। श्लोक सत्रह अठारह अध्याय एक। अर्जुन विषादयोग श्लोक काश्यश्च परमेश्वासः शिखंडी च महारथः धृष्टद्युम्न विराटश्व सात्यकिश्वापराजितः द्रुपदो द्रौपदेयाश्च सर्वशः पृथिवीपते सौभद्रश्च महाबाहुः शंखान् दद्मुः। पृथक पृथक भावार्थ श्रेष्ठ धनुष वाले काशीराज और महारथी शिखंडी एवं धृष्टद्युम्न तथा राजा विराट और अजेय सात्यकी, राजा द्रुपद एवं द्रौपदी के पांचों पुत्र और बड़ी भुजा वाले सुभद्रा पुत्र अभिमन्यु, इन सभी ने हे राजन सब ओर से अलग अलग शंख बजाए। श्लोक 19 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक सघोषों धार्तराष्ट्राणां हृदयानि व्यदारयत नभश्च पृथिवी चैव तुमुलो व्यनुनादयन। भावार्थ और उस भयानक शब्द ने आकाश और पृथ्वी को भी गुंजाते हुए धार्तराष्ट्रों के अर्थात आपके पक्षवालों के हृदय विदीर्ण कर दिए। श्लोक 20-21 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक अर्जुन द्वारा सेना निरीक्षण का प्रसंग। अथ व्यवस्थितान् दृष्ट्वा धार्तराष्ट्राः कपिध्वज प्रवृते शस्त्र संपाते धनुरुद्यम्य पाण्डव। हृषीकेश तदा वाक्यमिदमाह महीपते। अर्जुन उवाच सेनयोरुभयो मध्ये रथ स्थापयमेच्युत। भावार्थ है राजन, इसके बाद कपिध्वज अर्जुन ने मोर्चा बांधकर डटे हुए धृतराष्ट्र संबंधियों को देखकर उस शस्त्र चलने की तैयारी के समय धनुष उठाकर हृषीकेश श्री कृष्ण महाराज से यह वचन कहा है, अच्युत, मेरे रथ को दोनों सेनाओं के बीच में खड़ा कीजिए। श्लोक 22 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक यावदेतानिरीक्षेह योद्धुकामानवस्थितान् कैर्म्यासै योद्धव्यमस्मिन् रणसमुद्यमे। भावार्थ और जब तक कि मैं युद्ध क्षेत्र में डटे हुए युद्ध के अभिलाषी इन विपक्षी योद्धाओं को भली प्रकार देख न लूं कि इस युद्ध रूप व्यापार में मुझे किन किन के साथ युद्ध करना योग्य है, तब तक उसे खड़ा रखिए। श्लोक 23 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक योत्स्यमाननवेक्षेह य अतेत समागता धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेर्युधे प्रियचिकीर्ष्वः। भावार्थ दुर्बुद्धि दुर्योधन का युद्ध में हित चाहने वाले जो जो ये राजा लोग इस सेना में आए हैं, इन युद्ध करने वालों को मैं देखूंगा। श्लोक 24-25 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक संजय उवाच एवमुक्तो हृषीकेशो गुडाकेशन भारत सेनयोरुभयो मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमं भीष्मद्रोणप्रमुखतः सर्वेषां च महीक्षिताम् उवाच पार्थ पश्यैतान् संवेता कुरुनिति। भावार्थ संजय बोले, हे धृतराष्ट्र, अर्जुन द्वारा कहे अनुसार महाराज श्री कृष्णचंद्र ने दोनों सेनाओं के बीच में भीष्म और द्रोणाचार्य के सामने तथा संपूर्ण राजाओं के सामने उत्तम रथ को खड़ा कर इस प्रकार कहा कि हे पार्थ, युद्ध के लिए जुटे हुए इन कौरवों को देख। श्लोक 26-27 पूर्वार्ध अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक तत्पश्यत् स्थितान् पार्थः पितृनथ पितामहान् आचार्यान् मातुलाभ्रातं पुत्रा पौत्रान् सखीस्था श्वशुरा सुहृदश्चैव सेन्योरुभयोरपि। भावार्थ इसके बाद पृथापुत्र अर्जुन ने उन दोनों ही सेनाओं में स्थित ताऊ चाचों को, दादों परदादों को, गुरुओं को, मामाओं को, भाइयों को, पुत्रों को, पौत्रों को तथा मित्रों को, ससुरों को और सुहृदों को भी देखा। श्लोक 27 उत्तरार्ध 28 पूर्वार्ध अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक तान समीक्ष्य स कौन्तेय।
सर्वान् बंधून्वस्थितान् कृपया पर्याविष्टो विषीदरिदमब्रवीत्। भावार्थ उन उपस्थित संपूर्ण बंधुओं को देखकर वे कुंतीपुत्र अर्जुन अत्यंत करुणा से युक्त होकर शोक करते हुए यह वचन बोले। श्लोक 28 उत्तरार्ध और 29 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक मोह से व्याप्त हुए अर्जुन के कायरता, स्नेह और शोकयुक्त वचन। अर्जुन उवाच दृष्टिवम स्वजन कृष्ण युयुत्सु समुपस्थितं सीदन्ति मम गात्राणि मुख च परिशुष्यति वैपथुश्च शरीरे में रोमहर्षश् जायते। भावार्थ अर्जुन बोले, हे कृष्ण, युद्ध क्षेत्र में डटे हुए युद्ध के अभिलाषी इस स्वजन समुदाय को देखकर मेरे अंग शिथिल हुए जा रहे हैं और मुख सूखा जा रहा है तथा मेरे शरीर में कंप एवं रोमांच हो रहा है। श्लोक 30 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक गांडीव सुरस्ते हस्तात्वचैव परिदह्यते न च शक्नोम्यवस्थातु भ्रमतीव च मे मनः। भावार्थ हाथ से गांडीव धनुष गिर रहा है और त्वचा भी बहुत जल रही है तथा मेरा मन भ्रमित सा हो रहा है, इसलिए मैं खड़ा रहने को भी समर्थ नहीं हूँ। श्लोक 31 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक निमित्तानि च पश्यामि विपरीतानि केशव न च श्रेयोनुपश्यामि हत्वा स्वजन्माहवे। भावार्थ हे केशव, मैं लक्षणों को भी विपरीत ही देख रहा हूँ तथा युद्ध में स्वजन समुदाय को मारकर कल्याण भी नहीं देखता। श्लोक 32 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक न कांक्षे विजयम कृष्ण न च राज्य सुखानि च कि नो राज्येन गोविंद की भोगैर्जीवितेन वा। भावार्थ हे कृष्ण, मैं न तो विजय चाहता हूँ और न राज्य तथा सुखों को ही। हे गोविंद, हमें ऐसे राज्य से क्या प्रयोजन है अथवा ऐसे भोगों से और जीवन से भी क्या लाभ है। श्लोक 33 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक येषामर्थे कांक्षितं नो राज्यं भोगाः सुखानि च त इमे अवस्थिता युधे प्राणास्त्यक्त्वा धनानि च। भावार्थ हमें जिनके लिए राज्य, भोग और सुखादि अभीष्ट हैं, वे ही ये सब धन और जीवन की आशा को त्याग कर युद्ध में खड़े हैं। श्लोक 34 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक आचार्याः पित्राः पुत्रास्तथैव च पितामहाः मातुलाः श्वशुराः पौत्राः श्यालाः संबंधिनस्तथा। भावार्थ गुरुजन, ताऊ चाचे, लड़के और उसी प्रकार दादे, मामे, ससुर, पौत्र, साले तथा और भी संबंधी लोग हैं। श्लोक 35 अध्याय 1 अर्जुन विषादयोग श्लोक एतान हन्तुमिच्छामि घ्नतपि मधुसूदन अपि त्रैलोक्यराज्यस्य हेतोः की नु महीकृते। भावार्थ है मधुसूदन, मुझे मारने पर भी अथवा तीनों लोकों के राज्य के लिए भी मैं इन सबको मारना नहीं चाहता, फिर पृथ्वी के लिए तो कहना ही क्या है? श्लोक छत्तीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग श्लोक निहत्य धार्तराष्ट्रायन का प्रीते स्याजनार्दन पापमेवाश्रयेदस्मा हत्वैतानात्तायना। भावार्थ है जनार्दन, धृतराष्ट्र के पुत्रों को मारकर हमें क्या प्रसन्नता होगी? इन आतताइयों को मारकर तो हमें पाप ही लगेगा। श्लोक सैंतीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग श्लोक तस्मान्नाह वयम हन्तु धार्तराष्ट्रान् स्वबान्धवान् स्वजन ही कथ हत्वा सुखिनः स्याम माधव। भावार्थ अतएव हे माधव, अपने ही बांधव धृतराष्ट्र के पुत्रों को मारने के लिए हम योग्य नहीं हैं, क्योंकि अपने ही कुटुंब को मारकर हम कैसे सुखी होंगे। श्लोक अड़तीस उनतालीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग श्लोक यद्यप्येते न पश्यन्ति लोभोपहतचेतसः कुलक्षकृत दोष मित्रद्रोहे च पातकम् कथ न ज्ञेयं स्माभिः पापाद्मनिवर्तितुं कुलक्षकृत दोष प्रपश्यद्भिर्जनार्दन। भावार्थ यद्यपि लोभ से भ्रष्टचित हुए ये लोग कुल के नाश से उत्पन्न दोष को और मित्रों से विरोध करने में पाप को नहीं देखते, तो भी हे जनार्दन, कुल के नाश से उत्पन्न दोष को जानने वाले हम लोगों को इस पाप से हटने के लिए क्यों नहीं विचार करना चाहिए। श्लोक चालीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग श्लोक कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्माः सनातनाः धर्मे नष्टे कुल कृत्स्नं धर्मोऽभिभवत्युत। भावार्थ कुल के नाश से सनातन कुल धर्म नष्ट हो जाते हैं तथा धर्म का नाश हो जाने पर संपूर्ण कुल में पाप भी बहुत फैल जाता है। श्लोक इकतालीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग श्लोक अधर्माभिभवाय कृष्ण प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः स्त्रीषु दृष्टासु वार्ष्णेय जायते वर्णसंकरः। भावार्थ हे कृष्ण, पाप के अधिक बढ़ जाने से कुल की स्त्रियां अत्यंत दूषित हो जाती हैं और हे वार्ष्णेय, स्त्रियों के दूषित हो जाने पर वर्णसंकर उत्पन्न होता है। श्लोक बयालीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग श्लोक संकरो नरकायव कुलघनाना कुलस्य च पतन्ति पितरों ह्येषां लुप्तपिंडोदक्रिया। भावार्थ वर्ण संकर कुलघातियों को और कुल को नरक में ले जाने के लिए ही होता है। लुप्त हुई पिंड और जल की क्रिया वाले अर्थात श्राद्ध और तर्पण से वंचित इनके पितर लोग भी अधोगति को प्राप्त होते हैं। श्लोक तैतालीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग श्लोक दोषैरतयः कुलघनाना वर्णसंकरकारकयः उत्साद्यन्ते जातिधर्माः कुलधर्माश्च शाश्वताः। भावार्थ इन वर्णसंकरकारक दोषों से कुलघातियों के सनातन कुल धर्म और जाति धर्म नष्ट हो जाते हैं। श्लोक चौवालीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग श्लोक उत्सन्न कुलधर्माना मनुष्याना जनार्दन नरके नियत वासो भवति तिनुशुश्रुम। भावार्थ है जनार्दन, जिनका कुल धर्म नष्ट हो गया है, ऐसे मनुष्यों का अनिश्चित काल तक नरक में वास होता है, ऐसा हम सुनते आए हैं। श्लोक पैंतालीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग श्लोक अहो बत महत पाप कर्तुं।
व्यवसिता वयम यद्राज्य सुखलोभे हन्तुं स्वजन्मुद्यताः। भावार्थ हा शोक, हम लोग बुद्धिमान होकर भी महान पाप करने को तैयार हो गए हैं, जो राज्य और सुख के लोभ से स्वजनों को मारने के लिए उद्यत हो गए हैं। श्लोक छियालीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग श्लोक यदि मां प्रतिकारमशस्त्रं शस्त्रपाण्यः धार्तराष्ट्र रणे हनुस्तन्मे क्षेमत्रं भवेत्। भावार्थ यदि मुझ शस्त्र रहित एवं सामना न करने वाले को शस्त्र हाथ में लिए हुए धृतराष्ट्र के पुत्र रण में मार डालें तो वह मारना भी मेरे लिए अधिक कल्याणकारक होगा। श्लोक सैंतालीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग श्लोक संजय उवाच एवमुक्त्वार्जुनः संख्ये रथोपस्थ उपाविशत विसृज्य सशर चाप शोक संविघ्न मानसः। भावार्थ संजय बोले, रणभूमि में शोक से उद्विग्न मन वाले अर्जुन इस प्रकार कहकर बाण सहित धनुष को त्याग कर रथ के पिछले भाग में बैठ गए। श्लोक सैंतालीस अध्याय एक अर्जुन विषादयोग भावार्थ संजय बोले, रणभूमि में शोक से उद्विग्न मन वाले अर्जुन इस प्रकार कहकर बाण सहित धनुष को त्याग कर रथ के पिछले भाग में बैठ गए। ओम तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासुपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादेऽर्जुन विषादयोगो नाम प्रथमोऽध्यायः।